अगर सम्यक के सुरू करने से लेकर अब तक कि थोड़ी अगर संच्छेप में कठनाईयों के बारें बताएं किस तरह की कठनाईयां सामने आई तो ताकि लोग को पता चले कि एक अमिटकरवादी विचारधारा को बरहाने में आपने कितनी बड़ी से क्रिफाइस किया सम्यक परकाशन ने कितना त्याग किया है आज जो हम अपना सम्यक परकाशन के कारियों पर पीशे मुड़कर देखते हैं तो लगता बड़ी मुश्किल से हम यहां पहुंचे हैं और आज जादा बहंकर माहोल है देश में राजनितिक माहोल और हमारे ही बच्चों को हमारे ना गुटने टेकने वाले है ना भागने वाले है मगर एक बात हम आपको जरूर कहेंगे कि आज प्रकाशन के शेत्र में हमारे दिक्कते हैं सबसे बड़ी दिक्कत तो यह है कि इस सेकुलर देश में एक खास विचार लाइब्रियों में पहुंचाया जा रहा है और सम्मेक परकाशन और सम्मेक परकाशन जैसे और जो दूसरे परकाशन है जिसमें दलितों का पिछणों का साहिते चापा जाता है और इनकी अंद्विश्वास की विरोध में जो साहिते चापा जाता जो बुद्धिवादी साहिते है उसको लाइबरीर तक नहीं पहुंचन लिए बेशते हैं लाइबरेडियों के खरीद में उसके 500 रुपे बन जाते हैं उस 100 रुपे की किताब के और सरकार जब किताबें खरीदती तो वह काफी बड़ी संख्या में खरिदती है हमारा 25 साल का यह अनुभव है कि हमें लाइब रेडियों में परवेश करने से रोका जाता है वो लोग इतने चतुर चालाक हैं अपनी समझदारी गल्त काम में खपाने के लिए इतने ट्रेंड हो गए हैं कि वो उनके पास हजारों बाहने हैं मगर किताब खरीदन नहीं है जिसके खरिद से कोई एक परकाशन खड़ा हो सके मैं अगर यह परकाशन का कारे चला पा रहा हूं तो उसका कारण यह है कि मैं अभी भी चित्रकारी से जो चित्र बनाता हूं या बनवाता हूं उससे भी मिरी एक आय होती है मैं सरकारी पेंशनर हूं मुझे वो यह है कि जो हमारी आंतरिक जो दिक्कत है जो हमारे संग्ठन है मैं नाम लेकर कहूंगा क्योंकि इसमें अच्छा है मैं सुधार की भावना से कह रहा हूं एक भारते बोदमा साबा संग्ठन है जिसका मैं नेशनल वाइस प्रेजिडेंट हूं और उसकी प्रेजिडेंट साहिब डांक्त अमबेटकर की पुत्रवदू नेशनल प्रेजिडेंट मेरे पोजिशन आती है उस संग्ठन में भी साहित्य के पृति वो तडप वो नहीं है वो महत्व नहीं दिया जाता जो दिया जाना चाहिए दिल्ली में आप देख लीजिए जहां दिल्ली में अमबे नवा ग्रहक आते हैं नवा किताब मिलते हैं जब किताब नहीं मिलेगे तो ग्रहक क्यों आएगा दूसरा यह है सर एक स्टोन स्थरो डिस्टेंस इतनी दूर पर पत्थर मारों तो पहुंच जाएगा वारे से इसका परकाशन है सूरुची परकाशन वहां जाकर के इतने ने पर पाठक आ रहे हैं कितने वहां पुष्टक प्रेमी आ रहे हैं तो साहित्य के प्रती हमारे संग्ठन में आपको एक संग्ठन का नाम बताता हूं दिल्ली में हैं परी संग है करमचारियों का बहुत बड़ा संग्ठन है बहुत आलिशान उनका दफ्तर है किनार दिया है यह नहीं यह किताब नहीं है भीकिए अरे दुनिया आका आप बाबा साहिब टांबेट कर फोटो लगा आ पने मैं परेशेप प्राप्त कर लो बाबासाहिब टांबेट कर दुनिया के सबसे बड़ी विच्ञाले को पर्सेनल लाइबरी имость लाइबरेर के मालिक यह किताब बेचने वालों को बहार निकालो तो यह सहत्य पिर्ति जो अरुची है अज्ञानता है यह एक सबसे बड़ी बाधा हमारे समाज में है दूसरा क्या है कि अभी एक हमारे कुछवा हमारे मित्र हैं वो किताब बेच रहे थे छतरपूर में एक कोलिज के सामने उनकी छोटी से दुकान उन्होंने बनाई वहां एक किताब बिक रही थी अरे इंदू जागो वो किताब का लेखक तो ब्रामन है चक्रवरती है अंग्रेजी में किताब है उसका है अनुवात प्रोफेसर राम नाथ जी ने किया है जो रेट परिवार के और आकर उन्होंने उसको मारा पीटा उसकी किताबे लूट ली और उसको ले जाके थाने में बंद करा दिया क्योंकि शाषक जातियों का थाने में राज चलता है और उस व्यक्ति को एक दिन जेल में रखा उस पर कोई केश भी बना दिया है अब वो मामला चल रहा है वो क्या है वो हमको कुछ नहीं कहेंगे उनको पता है यह परकाशा का जागरू का पड़ा लिखा है कानून भी जानता है मगर वो किताबे उनको यह पता है कि ना यह गाओं में कोई किताब लेकर आएगा ना यह किताबे कहीं तक जाएंगी तो किताब बेचने वाल तो उनको भी पता है मुकदमा डालने वालों को मुकदमा खारिज होना है महिसरीट को भी म说ल effort इसकी को spillon देनीन खतम होना मगर 45 साल इनको परशान करके साधने लोकों को तोड़ने का मैं जो होता है यह खासकर जो ब्राभ्रामनिकल सिस्टम है उसको तो रही क्योंकि बहुत बर्गों के लोग कॉलेज इनवर्शिटी बbew हुआ पहुँच रहे उनिबादी नहींुक हुँच रहे हैं तो अब क्यामीद दीखता जो करवादी centers पहले से जो आपने बताया बच्चों में बाबा साप के पिर्ती अपने उसके पिर्ती सारी चीजे बिल्कुल बढ़ रही है इसे कोई नकार नहीं सकता मगर मेरा मानना ये है कि जैसे जिसको आप कहते हैं शिक्षित हो गया मैं उस व्यक्ति को शिक्षित नहीं मानता जो अपने सामाजिक विरासस से दूर रहे अभी टीना डाबी जी ने शादी की है एक मुसलमान से बहुत अच्छा काम किया हिंदू कोड़ बिल्म के प्रावधान को उसने जिन्दा बात किया मगर अंतर जाती विवा जो एक जाती तोड़ने का सशक्न माध्यम हो सकता है तो ये भी हमारे काम नहीं आ रहा देखे एक संतराम भी हुए बाबा साब के समय में लाहोर में उन्होंने जात पात तोड़क मंडल में बाबा साब को बुलाया और कहा कि आप यहां आए और अपना प्रबोधन दर लिखकर अपना भाषन भेजे बाबा साब ने अपना भाषन भेजा उन्होंने कहा कि इसमें से ये चीज़ हटा दो बाबा साहब ने का मैं इसमें ना कोमा लगाऊंगा ना कोमा हटाऊंगा इसको अगर ऐसे यह आपने पढ़वाना है तो मैं पढ़ूंगा और नहीं तो मैं नहीं आऊंगा वो उन्होंने बाबा साहब का परस्ता और स्विकार नहीं किया अपना कारेकरम जरूर इस्थगित कर दिया और आज तक नहीं हुआ वो मगर बाबा साहब ने वो भाषन एनिलेशन ओफ कास्ट अन डिलिवर्ड स्पीच के नाम से परकाशित करा है जिसको आज हम एनिलेशन ओफ कास्ट कहते हैं उसका जो संतराम बीने जिन्होंने बुलाया था उन्हों जात पात तोड़क मंडल चलाते थे उसको जनरल सेक्रेटरी थे आरे समाज का संग्टन था उन्होंने उनकी तीन बेटियां थी तीनों को मैं जानता था अब तीनों संसार में नहीं है उन्होंने तीनों बेटियां हाईर कास्ट में शादी कर दी टूट गई जात एक बाबा साब के वन ओप दा बेस्ट एसोश हिट उनके सहयोगी सोहनलाल शास्ती जी मरें हम उनी की चेले हैं अब आज हमें आज पता चल रहा है मुझे लगता है कि साधी को लेकर जो कानूनी प्रापधान है सब की मर्दी है वो कहीं करें मैं सिर्फ यह जानने को सिस्कर रहा था कि जिस समाज की आप बात कर रहे हैं उस चल जा था आपको मैं थोड़ा लंबे उधारन में दे दिये जब तक हमारे बच्चों के अंदर अपने समाज की शिक्षा नहीं है अपने समाज के पृति गोरव शाली बिंदवों का परीचे नहीं है तब तक ये इसकूली शिक्षा से हमारा कुछ बनना नहीं है हमें से घ्याया निपढ़ाया जाता है तो बच्चे के पैदा होते इसकूल में जाती पता चल जाता है इस देश में जब तक हम अपनी सिक्षा अपने बच्चों को नहीं देंगे हमारे बच्चे कितनीmittel पढ़ लिखकर आ रहे हैं, वो हाथों में हत्यार लेकर आ रहे हैं, मगर उन हत्यारों में धार नहीं लगी है, सारी बाते बिलकुल सही है, खुब छात्र छात्राइं आ रहे हैं, पीड़ा भी है, तडप भी है, जैनती अभी खुब मने अब जैनतियों का भी क्या हाल है, बाबा साह आपको परणाम करके अपने अपने घर जा करके 364 दिन के लिए जाकर सो जाते हैं फिर अगली अपरेल को 14 अपरेल को आते हैं यह आंदोलन ऐसे नहीं चलते हैं जैनतिया मनाने से आंदोलन नहीं चलते हैं जिस महापुरुष की आप विचार धारा को लेकर चल रहे हैं अगर उस पर अमल नहीं करते हैं, तो जैनती मनाना भी हमारे उपर एक बहुत बड़ा बोज हो जाएगा, मैं ऐसा मानता हूँ, कि जैसी हम जैनती मना रहे हैं भारत वर्ष में, हम हर साल कई यूनियुविश्टिय उस जैनती मनाने के पैसे से बना सकते हैं, ये कि आपने बहुत ध अगर बहुत धर्म जिस्तेजी से फैलना चाहिए था, वो नहीं फैला, उसके उतने अनुआई नहीं बने, तो अब जाके आपको कुछ सुधार होता दिख रहा है, क्योंकि बुद्धियम के परती भी लोगों की ललक बढ़ी है, जिस तरह से कई धर्म के लोगों, मैं किसी बावा साब की जो अपनी विचारधारा थी, वो विचारधारा थी कि साइन्टिफिक टेंपरामेंट है, उस से आगे बढ़िये, समाज को बेहतर बनाईए, धर्म के उन्होंने नीजी चीजों को रखा है, क्या अपनी रूप से धर्म के बारे में जो रहा है, रखिये, तो आज एजुक्रेशन को लेकर चुक्या पोस्ट एकिसवी सदी में है, पोस्ट मराईशन में, कम्प्यूटर का यूग है, तो वहां कहीं ने कहीं आपको लगता है कि धर्म, चाहे धर्म कोई भी हो, हर धर्म में अतिवाद का परवेस है, हो सकता है, बुद्रिजम उसमें कम ह लेकिन अतिवाद तो है, एक कटरता की धर्म जो है, वो धर्म में आ रही है, चाहे वो अपने विस्तार के लिए हो, या दूसरे धर्म को नीचे दिखाने के लिए हो, इससे आप क्या इतफाक रखते हैं? मैंने मानना ये है, कि आप किसी भी आंदोलन का जांच पड़ताल किसी एक दो घटनाओं से नहीं कर सकते, बुद्ध धर्म का जो विस्तार हुआ है, बुद्ध की शांतिवादी विचार धारा से हुआ है, करूना, मानो, कल्यान, यह उसका मैन एजेंडा है, आज जब हम य बात कहते हैं, कि वैग्यानिक यूग है, परगते का यूग है, साइन्टिफिक डव्रप्मेंट का यूग है, कम्पूटर का यूग है, तो इसलिए शाय धर्म पिछड़ गया, मैं भी मानता हूँ, धर्म पिछड़ गया, 100% पिछड़ गया, मगर जिस परिभाशा में दू आई की तरह चप्टी है, तो उसाब उसकी हत्या कर दी गई, मगर ये बुद्धी कह रहे हैं अपने संदेश में, कि ये एक सूर्य नहीं है, एक सोर परिवार नहीं, अनन्त सोर परिवार हैं, आज का विज्ञान भी वही कह रहा है, तो कहने का मतलब यह है, कि साइन्टिफ बेट करने जब जो बोध्धर्म ग्रहन किया है, तो उनका बोध्धर्म जो बाकी महायानी धर्म है, उससे अलग है, उन्हों बाबा साब ने जो बोध्धर्म दिया है, वो दो चीज उनका बोध्धर्म है, एक उन्होंने जो किताब दिये दी बुद्धर निधमा, वो सबसे ज़्यादा साम्मेवाद ने परभावित किया मगर भारत में आकर वो फेल हो गया रश्या का तो नक्षा बदला राज ने थी खूब बदला आसपास के राज्यों में देशों में बदला वहां कहस्त जैसे जो कुईवा में थे उन्होंने वहां का नक्षा बदला मगर भारत वर्ष में जो यहां का साम्मेवाद यहां की जरूरतों पर खारा नहीं उतर पाया उसका कारण यह था मार्स ने कहा था लिखकर कहा था परी किताब में कि भई आप जो है एतिज्म का परचार करो यानि के नास्तिकता का परचार करो मामला पिछड़ गया तो यहां के जो साम्मेवादी लोग है वो असल में साम्मेवादी नहीं बन पाए इसलिए भी चड़़ गया अब आज हमारा क्या कहना है मार्स ने कहा था धर्म एक अफीम है अब हम एक किताब बना रहे हैं हाँ वास्तों में धर्म एक अफीम है यह हमारी किताब आ रही है तो हम उसमें बताएंगे ने उन्हों धर्म जिस धर्म को अफीम कहा था वो कौन सी धर्म था जो धर्म लोगों में वैमनस से पैदा करे जो धरम लोगों को दुश्मनी सिखाए जो धरम आदमी के लिए रात को चैन से सोने का इंजाम ना कर सके जो धरम सुबेरी निर्भी को करके उठने का गारंटी ना दे सके वो धरम की श्रेड़ी में मुझे को नहीं रखते हैं तो इस दिरिष्टी से बोध धरम बाकी सब धरमों से बहुत भिन्दा है बहुत अलग है अब कारण यह है कि बोध धरम का जब नास हुआ तो इनकी परतिभाओं का भी नास हुआ तो वो चुनोतियों का कैयों का सामना नहीं कर पाए जब एक इसलाम की चुनोती बहुत धर्म के लिए जब आई तो वो उसका सामना नहीं कर पाए और ये समस्या खाली अपना पूरु से नहीं आई पश्रिम से नहीं आई पूरु के देशों में भी बहुत धर्म का नास हुआ अब ये जो एक घटना जो बर्मा के आपने बता ही है ये खाली एक घटना पूरी दुनिया में देखने में मिलती है और वो भी क्यों है क्यों कि आज पास कर देखा जा रहा है कि बहुत इस तरीके के धार में गुरु ऐसा कर रहे है वैसा करने, शायद उसका प्रभाव उन पर भी पड़ा है वो, पर उसको सब ने उसके आलोच रहे किया, उसको हम कंडेम किया है। जिस तर से साहित को लेकर अपने लगातार काम किया है, शम्यक परकासन ने बहुत एकदान दिया है, देश में विचारधाराएं भी पदल रही है, अमबेटकर को लेकर हर पार्टी, राजनितिक पार्टी की बात करें तो वो अब उनको अपना आइकोन मानने लगे हैं, बैच वो रिसनल हो रहा है, वो जादा तरकवादी हो रहा है, और वो अमबेटकर के तमाम विचारों को तेजी से अपना रहा है, और इसमें सम्यक परकासन की आगे किस तरह की भूमिका होगी? नहीं हमारी भूमिका तो पहले से जो निर्धारित है वो ही है, मगर अब और ज्यादा लोगों की जिग्यासाएं सम्यक परकासन से जुड़ गई हैं, अपेक्षाएं सम्यक परकासन से जुड़ गई हैं, इसमें कोई संदे नहीं है कि बाबा साब के पिरती आस्था रखने वाले लोगों की बहुत भारे संख्या में विर्धी हो रही है, ना केवल उनकी जाती के अंदर, अब हम बाबा साब की जाती के नहीं हैं, अभी जो नीचे में बैठा था टेली फोन आया, वो तो मद्दे पर्दे से कुर्मी जाती के विद्वान का आया, जिन्होंने बाब में दो, बिआए, जो एक जिग्यासाए, दार्षनिक जिग्यासाए, इतिहास संबंदी गुंतियां, हमारे हैं एक किताब है, Milindo Prishn, Ultima das, यो यूनान का राजा था भारत वर्ष में आकर वो बहुत बन गया था, ये हमारे इतिहास में सब दर्ज है, सब किताबों में मिले विरोधियों का जवाब देने की क्षमता नहीं होती, विरोधियों का जिग्या सावं को शांत करने के विद्वान नहीं होते हैं, उसका पतन हो जाता है। करें और सारे देश में जो एक तूफान खड़ा हो रहा है, वो जातियां तोड़ कर खड़ा हो रहा है, वो छेत्रियत तोड़ कर खड़ा हो रहा है। के लिए अधिकार लेने के लिए यह समझ लेने या महारों के लिए कुछ लेने आया हूं। उनका स्पष्ट लेटर है सब। मैं यहाँ पर समझ जितने भी शिडूल कास्ट हैं उन सब के लिए ही लड़ने आया हूं। तो ऐसा विचार जो एक जाती के लिए ना बंदा हो उसी में तो हमारा कल्यान है। तो एक आखरी सबाल की जो युवा हैं जो कॉलेज पहुंच रहे हैं इनवर्सिटी पहुंच जिस तर से रोहित बिमुला का मामला आया। उसके बाद से तेजी से दलित, मुस्लिम, माइनॉर्टी, महिलाएं, जो प्रोग्रेसिव महिलाएं हैं चाब वो किसी कास्ट की हो, OBC, जो पिसी रियाती के लोग है। जसले हैं चाब करता हैं जाफ महिलाएं, मलच महारे सक्वारेसित, महीला आद्व पहुत कुछ पहुत से थी, ये महीला आयदे में एक जगा होकर नहीं बैठते हैं तो यह जो एक एकता बन सकती है पिछरों की दलितों की आदिवासियों की महिलाओं की माइनेटीज की वो समयक प्रकाशन के एजंडे पर है और प्रात्मिक एजंडा है साब वो हमारा मैन एजंडा है आज भी जब नीचे आए हैं तो अभ आप रहा हूं अभी हमारे यहां मुसल्मानों से संबंदि जो हमारे मुद्दे हैं जो हमारा कौमन कोज है उनको लेकर कुछ किताबे आ रही है हम ने जो आपने जो बात महसूस की है वो बिलकुल हकीकत है आज कोई अपमानित होकर के मरना नहीं चाहता स्वाबे अब जिए प्रियासरत है एक और सवाल था मेरे मन में मैं चाहता था कि आप से जब भी मेरी बात होगी तो मैं आप से पूछूँगा कि सोसन पर बहुत किताबे लिखी गई है प्रेम चन ने भी लिखा है बहुत साहल संकिर्टियान ने भी लिखा है आदम गुंडबी ने अब तक कभी ताएं किया है जो परतिरोध की बात है क्या समय प्रकासन तमाम सोसिल्स बंचित लोग को बताएगा कि उनके इतिहांस को उ दिमक्रेसी की वज़ा से बाबा सहब के लगातार अथक प्रयास की वज़ा से क्या उन लोगों को या वो नए लोग जो लिखना सुरू करना चाहते हैं क्या समय प्रकासन उनके लिए कोई ऐसा कदम उठाएगा जिसे सिर्फ लेवल लगे लोग को न छपकर वो तमाम लगे लेखन प।ीव्हा का बहुत अभाव है और जो बच्चे मैं देख रहा हूं बहुत पृथिभाबान बच्चे जिस बच्ची का आप नाम बता रहे हैं न मुन्नी भारती उसमें बहुत परतिभा है और जब मैं आपको देखता हूँ टेली विजन पर और आपके पास जो शब्द होते हैं और जो आप जिंदा विचार पेश करते हैं यह तो आप तो नई पीडी के बच्चे हैं मेरे लिए तो यह उपलब दी है इस जमाने की सम्यक परकाशन ने एक जो अभी मैंने डीव रहमनाईजेशन का जो आपको वर्ड इस्टमाल किया वो बड़ा व्यापा का और यह विशे भी उसी के अंडर आता है इस पीडी को अपने महापुर्ष्णों की पहले तो तलाश करनी है वो बेदिया था जैचंद गोरावशाली बहुत समराठ था और उसके परमान तिबबत के साहिते में विद्धमान है हमने वहां से उसको खोच के लाए हैं उसको हम बता रहे हैं हम अपनी आने वाली जो पीडी है जो जुड रही है पीडी बड़ी तरफ है बड़ी ललक है मगर ऐसा ना हो कि कई बाबा राम देव की तरफ कीचड को कीचड से दोने लगें कपड़े में कीचड लगे तो पानी से दोईए ना अब कीचड लगे कपड़े को कीचड से दोईएंगे तो समस्या का हल नहीं होगा ये बच्चे बुद्धिवादी बनके आएं और सारी जितन कमराट अशुक के समय में नहीं मिलती इनका निर्मारबाद में हुआ आज भी एक एक जाती कि मैं आपको बता दू ददद जातिया कैसे बन गई है उसका पूरा मेरे पास उसकी टेक्निक मैंने खोज ली है आज हम इस देश में जो एक जाती है बहुत बड़ी संख्या में उस कि उसको छोड़ करके जो अलग जातिया बन गई है वो अगर हम उनको इतिहास देंगे और वो एक बाप की ओला साबित हों कि तो आगे आने वाले समय में एक शक्ती बनेगी निसंदे बनेगी आने वाले जो रिसर्च इसकोलर सब आ रहे हैं बहुत सारे रिसर्च इसकोलर स हमें बहुत परभावित करते हैं उसमें रोहित वैमिला अगर जिंदा होता तो आगे आने वाले समय में हो सकता है वो भी डाक्टर अमबेटकर बनता मगर उसने जुकना नहीं सीखा था और हमारी मानने तह यह है कि उसने आत्मत्या नहीं की है अमबेटकर वादी स्वाभी जो नहीं पीडी में जो एक उत्सा बन कर आ रही है मेरी एक मानने तहुर है यह जो दली साहित्यकार बलातकार और यह अभी उससे उपर नहीं उट पाए हैं अब दूसरा उन्होंने अब आत्म कथा हैं अपनी जो लिखनी शुरू की हैं मैं कहता हूँ इस लानस को छोड़ तो समाज में एक चीतना जगती है आप जैसे आपकी जो पलब्दी है आपने समय प्रकास अस्ताफित किया एक लंबा संगहर्स किया आपको नहीं लगता कि तमाम बो सोसित बंचित तपके के लोग जो तमाम तरकी कटनाईयों को जहेल के में में आते हैं चाहे वो टीना डा पार नहीं है बैक ग्राउंड नहीं है हमें आर्थिक समाजी करूप से सोसित किया गया है फिर भी जो बाबा साहब ने हमें हतियार दिया डेमोक्रेसी इनवसिटी खुला है उसमें हम जाएं परे तो एक लगता नहीं है कि छोटी-छोटी सफलताओं का जो एक कुंजी होग यह बहुत सारे मेरे जैसे तरप रखने वाले मितर साहित्तिकारों का मेरे सहहोगियों का एक सेयुक्तु प्रयास है और वो सफल हुआ आज हमारे बीच में जो परतिभाएं हैं जो परतिभाएं जूज रही हैं उपर आने के लिए उनको उपर उठाने का एक महौल हमारे अंदर से नहीं बन पा रहा है किसी ने बहुत अच्छा गाना गाया दे दो भ़ई इसको सोने की अशर्फीयों की ठैली उसके बाद क्या हुआ कि ये समाज तो वंचित हो गया पीडित हो गया सब कुछ चीज अपनी खो बैठा मगर एक बात हमें बड़ा उत्साहित करती है कि आज राजा महराजा तो नहीं रहे ना अभी किसी बड़े अफसर की बेटी अगर चित्रों की परदर्श नहीं लगाती है तो लोग उस आईस अफसर से काम कराने के इच्छुक लोग बड़ी-बड़ी महंगी कीमत देकर उसके चित्र खड़ित के ले जाते हैं मगर हमारे समाज में कला को प्रोसाहित करने का कोई प्रावधान नहीं है एक अभी जो बात आपने कहीं साधनी लोग हैं मैं साधनों के अभाव को अभाव इसलिए नहीं मानता क्योंकि मुझे अमरीका का एक उधारन बहुत प्रभावित करता है ब्लैक पैंथर्स की कहानी आपको सब मालूम है वागे नीग्रो लोगों की कहानी नहीं बताऊंगा मगर ये मैं बताऊंगा कि जब उन्होंने एक दिन ये महसूस किया हमारे पार जमीन नहीं है हमारे पार पैसा नहीं है हमारे पार टैलेंट नहीं है हमारे टेकनिक नहीं ह तो उनका जो एक मित्र मंडल इकठा हुआ उन्होंने एक दिन विचार किया कि ठीक है हमारे पार यह कुछ भी नहीं है हमारे पर हमारा बदन तो है तो उन्होंने अपने समाज को अपने बदन पर खेलने का काम सिखाया उन्होंने अपने बदन पर अपना म्यूजुक डवलप किया उन्होंने अपने बदन की शक्ति के उपर इस पोर्स में अपना इस्थान बनाया आज अमेरिका जब गोल्ड मेडल जीता है तो उसकी लिस्ट देख करके यह भी देखना कि बिलैक कितने हैं जादा तर उसमें ब्लैक होते हैं हम लोगों को यह ऐसा बच्चों को बगेर साधनों के आगे बढ़ने सिखाने वाला नहीं न कोई हम जब कहते न किसी से बेटे बिजनिस करो तो अगले दिन घर से टेलीफून करता साब जी हमारे पास तो इतना पैसा नहीं मैंने बिजनिस का मतलब तुम क्या समझते हैं तो वो टाटा बिला अडवानी का नाम है उसका अंबानी बनने का बिजनिस का मतलब उसका यह हैं वो एक छोटी सी दुकान चलाना पकोड़े का काम करना या एक एलेक्टिशन का एक कम्पूटर रिपेर का काम यह काम वो कितने सारे आज काम है वो उनको बिजनीस नहीं मानता वो एकदम से विरक्षदार पेड़ की कलपना कर लेता है मगर वो एक आम की गुठली जमीन में बो करके और उसको खाद पानी दे करके बड़ा करने का उसके दिमाग में सपना नहीं आता है यह आपको और हमको दिखाना है अच्छी अंबेटकरवादी साहित है जोतिवाफूले सावित्रीवाइफूले यह साहुजी महाराज। इन सब बारे में जो साहित है उसको सरकार भी पर्मोट नहीं करती है लाइबरी तक इसकी पहुंच नहीं है और यह आपको लगता है कि साजिस के तत ऐसा किया था जूकि आपका जो बड़ा दुख होता है महारा सरकार से जब 21 खंड चपे थे तो इन्होंने उसका हिंदी अनुवात करना शुरू किया है हिंदी अनुवात कैसे किया है कि नो जो अंगरीजी के गिरंत है उनके दो दो बना दिये तो कितने नो दूनी 18 हो गए उनमें से एक किता बड़ी थी उसके 3 खंड कर दिये 18 और 3 कितने हो गए 21 हो गए और 21 खंड बेचते रहे अब तक भी 21 खंड बेच रहे हैं आम आदमी क्या समझ रहा है अंगरीजी में 21 हिंदी में 21 और इस 21 की संख्या की आड में जो बाबा साहिब के 10 खंड है उनका अनुवात नहीं कर पाए उनको जनता से वंचित रखा एक बात दूसरी एक समस्या क्या है वह यह है कि वह बाबासाहिब बाइक अंगरीजी अनुवात करने के नाम पर बाबासाहिब डांक तम बेच कर की विचारा की धार मार रहे हैं जहां कोई काम की बात होती है वह ऐसा शब्द रखते हैं कि वह आदम मा की या पिताई की डैथ हुई थी, तो मैं तो अपना कस्तूर बा को लेकर के पड़ा हुआ था, ऐसी उसमें कुछ बात थी, कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगी, अच्छी बात कहीं उको कड़वी होती है, नहीं लगती, उन्हों न का नहीं, इसमें गांधी विरोधियो की पैठ हो गई थी, इसको एडिट करेंगे, कहने के मतलब यह है, कि 6 महीने में सोखंड एडिट होकर रिप्रिंट हो गए, और बाबा साहिब डाक्टम बेट करके एक बार खतम होके तो दुबारा रिप्रिंट नहीं होते, ये एक समस्या है, वो सरकार बाबा साहिब डाक् काहां देखते हैं, समय परकाशन, 10 साल बाद साहिद मैं तो नहीं रहूंगा, आप तो अभी एक दम स्वस्त है, आप ऐसे क्यों बोल रहें, आपकी बहुत जरूरत है समाज को, आप बहुत स्वस्त हैं, और मैं उमीद करता हूँ, कि आप बहुत, आपको समाज की भी आपक पहुंचने वाला हूँ आपकी जो कामना है वो पूरी हो और मैं भी मरते दम तक लिखता रहूंगा पर सम्यक परकाशन में मैं रहूं या न रहूं आप जरूर रहेंगे और रहना भी चाहिए और देखेंगे कि समाज में एक हम उधारन देते हैं कि रशिया का जो सांस्क्रिक रेवलूशन था वो साहत्यकारों ने नातक कारों ने डांसर्स ने मूजिशन्स ने वहां की किरांती खड़ी की थी और मेरा जो व्यक्तिकत काम है सम्यक परकाशन के अलावे सांस्क्रिक तूफान खड़ा करना भी मेरा एक काम है आपने दोड लगाते बच्चे होंगे इतनी जवान बच्चे इतनी बड़ी संख्या में शायद ही आपने कहीं और देखे हों मेरे दो मेरे बाजू जिनको मैं कहता हूं उसमें एक तरनुम बहुत है एक एहमंद बहुत है दोनों इतने परतिवावान कलाकार हैं हम कई लोग मिलकर मैं अकेला कुछ नहीं हूं हम उनको परमोट कर रहे हैं आज वो एक सेलिब्रीटी बन गए हैं और वो सेलिब्रीटी बन गए हैं वो शांती सुरूप है तो positive लिखना है negative बिल्कुल नहीं लिखना जो आपको गाली दे रहे हैं उनका भी जवाब negative नहीं देना है तो यह एक हम जो माहूल बना रहे हैं अपनी कमाई को हम गवाना नहीं चाहते परतिभाओं को लेखोकों को सोध करताओं को जो एक मंच मिल रहा है यह अपने सांधिस्षवरूप बहुत से बात करेंगे मैं कई बार मिला हूं इनसे नीजी तोर पर ही मिला हूं कई प्रोग्रामों में मिला हूं तो इन्होंने एक बड़ी योजना के और बिना किसी आर्थिक मदद के इन्होंने एक परकासन ख़रा किया और सम्मक परकासन आज पूरी दुनिया में पूरे देश में जहां भी करवादि समाज के लोग हैं अभी दस्या समाज के लोग हैं सोसित बंचीत तब के की जो दर्द को महसूस करते हैं उन्होंने प्रसाहित किया है और उन्होंने उसको सिवकारा है कि शम्म्मद परकासन ने एक ऐसा काम किया है जो समाज में बराबरी शमानता लेंगिक और सांति शडूप बहुत उसके अगुआ रहे हैं चुकि यह संस्थापक थे तो इनको क्रेडिट जाता है कि इनोंने एक बहतर कोशिस की है और जिसका नतीजां भी दिखने लगा है और आज हर जुवान पर समय प्रकाशन का नाम है और बड़ी संख्या में देश में विदे दान है कमरान गौतम के साथ शंबू कुमार सिंग ने असना दस्तक दिल्ली